नवरात्री उत्सव की धून पूरे देश में आज से शुरू हो गई हैं बोरी वली में कोरा केंडर ग्राउंड में सुनीर राने और दुर्गा देवी नवरात्र उत्सव समिती द्वारा आयोजित होने वाले भागतिरस नवरात्र महुत्सव दो हजार चौवीस की शांदार शुरूात हो रही हैं पश्चिम बंगाल के परंपरागत दुर्गा महुत्सव की थीम पर मुंबाईकर बोरी वली में भाव्य नवरात्री उत्सव के रंग और उत्साह देख सकेंगे बोरी वली के विधायक सुनीर राने ने नौ दिन चलने वाले ग्रैंट दुर्गा पूजा के बारे में बताते हुए कहा कि भागतिरस नवरात्री महुत्सव का आयोजन बहुत ही ग्रैंट तरीके से किया गया है भाव्य पंदाल और दुर्गा प्रतिमा के साथ पश्चिम बंगाल पारम पर एक दुर्गा महुत्सव की थीम को अपनाया गया है मुंबई करिय पहली बार इस भाव्यता के साथ भागतिरस नवरात्री महुत्सव का आनन ले रहे हैं गर्बा और दांडिया के लिए प्रसद बोरिवली में पहली बार गीत संगीत और नृत्य के साथ भागतिरस नवरात्री महुत्सव 2024 बहुत अनूठे तरीके से आयोजित किया गया सुनीर राने बताते हैं कि हमने नवरात्री महुत्सव 2024 में बॉलीवुट के बड़े स्टार डिवोशनल सिंग के साथ ही अनूठ चलोटा और हेमा मालिनी लेजनरी कलाकारों की प्रस्तुतियों के साथ इस महुत्सव हो बहुत ही भव्य रूप दिया है किया है बहुत कुछ अच्टे च्ज़ गया कांसे पॉरुली लेके सभी हमारे नागरिकों को मैं सबसे पहले नवरात्री की सुपकामनाय देता हूँ शुपच्चा देता हूँ नौरातर उत्सव ये भारत की संस्कूरती और परंपरा को उजागर करने वाला हमारी देवी मा का उत्सव होता है और आज आप सभी ने देखा है कि इस भव्य सभागरों में हमने नौरातर उत्सव की एक कलपना की परियोजना को एक नए पंक दिये वैसे तो बोरुली में सभी जगाओं पे दांडिया के उत्सो होते हैं नवरात्री उत्सो बहुत जोर शोर से मनाया जाता है हमने भी पिछले तीन साल लगातार नवरात्री उत्सो दांडिया के माध्यम से मनाया लेकिन इस साल नौरात्री उत्सव का नामी हमने रखा है भक्ती रस देवी मा की आराधना, उपासना, प्रार्थना, साधना जिसके माद्यम से भक्ती या अनोका संगम यानि भक्ती रस का कारेगरम दुर्गा देवी का भव्यरूप जो हमारे पीछे है जो आपको अभी कहीं किशनों में देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि बोर्यूली के सभी लोगों ने बहुत बड़े-बड़े गायक और गाही काओं के मात्यम से नौरात्री उत्सव का पूजन किया है यहां पर देवी दुरृगा मां का वो दुरुश्यों होगा चहांपर हम कहे देगि महषासुर मर्दिनी दुरुगा मां का हुवे उत्सагं कलकत्ता में होता है और बैसे ही पहले बार मैं तो कहूं कि मेरे जीवन में मैंने मुंबई में भी इतना विशाल ऐसा दुर्गा देवी का रूप मैंने नहीं देखा था जो हमारे सभी कलाकार है जिन्होंने इस कला को बनाया है विशेश रूप से हमारे अमोल हिक्वेकर है जिन्होंने बहुत परिश्रम करके ये पीजे का भव्यस सेट बनाया है और इसके लिए बोर्विली के और मुंबे के सभी लोगों को मैं इस नवरात लियुट्सों में आमंतरित करता हूँ जहां पर आने वाले नौ दिन में लगातार भरत नाट्यम कत्तक जिसकों कहते हैं कि अलग अलग नुरुत्य के अविश्कार के मात्यम से दुर्गा देवी की आराधना होगी उसके उपासना होगी प्रारतना होगी अनुप जलुडा जी का भजन होगा, हमारी उत्तरपदेश की मतुरा की सांसत, सन्माननिया हेमा जी का, दुर्गा देवी का नुरुत्य होगा, यहाँ पर तन धन पायो करके इंग लता मंगेशकर जी के कारेक्रमों के उपर, अलग-अलग नुरुत्य के माद्यम से, यानि ओडी सी, मनीपुरी, भरतनाट्यम, कत्थक, इसके माद्यम से, राग संगीत के माद्यम से भी यहाँ पर कारेक्रम होगा, ऐसे अलग-अलग कारेक्रम हैं, और यह कारेक्रमों के माद्यम से देवी की पूजा होगा, मुझे लगता है ऐसे पहले बार दुर्गा देवी नहुरातर उत्सों समीती बुर्यूली इसके माद्यम से ये कारेक्रम हो रहा है मैं आप सबको ये कारेक्रम में आमंतरीत करता हूँ बोरियोली के साथ साथ जो उत्र मुंबई की जनता है और जो जनता विरार से मुंबई तक है जो आना चाहती है उन सब को कोई इसकी फीज नहीं है कोई पैसे वरने नहीं पर आपको निश्च्छल्क इसस कारेक्टरम में आने मिलेगा और मा दूर दुर्गा देवी की वह आरा धना और वह उपासन आपको करने का मौका के लिगा सुनिल सर जिस तरीके से आपने कहा कि भक्ति के जो महौल है वो आप बोरी ओली में तैयार करना चाहिए वहीं दूसरी तरह बिजनस देखा जाता है नौरातर आते से ही लोग पासेस वगेरा बाटने लगते हैं तो क्या थोट है कि इन सारी चीजों से लोगों को निकाल कर एक भक्ति में महौल में ढालना चाहिए वैसे पासेस के बारे में देखो एज़ा है कि सब जगा पे जो नौरातरी होते हैं वो नौरातरियों का भी मैं समर्दन करता हूं होने भी चाहिए उसकी कीमत भी बहुत जादा होती है और जैजा हम देखते हैं कि स्टेज लगाना वहा कि भी कोई वैल्यू नहीं होती है हम देखते हैं कि इसके लिए उसकी जो कीमत है हर कोई चीज की कीमत तो होती है अच्छा अगर आप चित्रपड देखने को जाते हो तो भी हम ऐसे बढ़ते ही है तो मुझे लगता है कि और सभी नौरातरियों को भी मैं शुबेक्चा देत है तो इसके लिए मैंने तांडिया से थोड़ा हटके भक्ति के मार्ग में लोगों को लेके चलने का एक प्रयास है और लोग इसमें बिल्कुल आनंद से भक्ति रस का अनंद लेना है इस तरीके का थौट्स क्यों है जहां पर लोग अलग मोहल लेकर चल रहे हैं आप यहां आई सामस्कृतिक हो सामाजीक हो या देश के लिए जो कारिकरम हो वो सबके सोचने के बाहर जाके मैं सोचता हूँ जैसे हमारा वन फॉर आल कारिकरम है जो हमारे देश की सेवा करते समय अपनी देश की सीमा को सुरक्षित रखने वाला जवाद अपने प्राणों का बलिद अपने जवान बॉर्डर पे बहरा देते हैं गोली बारी होती है आतंगवादियों के साथ जूंचते समय जख्मी हो जाते हैं तो उनको वहां से सरब से लेके अपने अस्पताल तक लाने के लिए आटाट अबुलन्स मैंने उन राज्यों में दी है ऐसे बहुत सारे काम साम कुछ हटके करने का एक मौका ये सौबा गया है कि देवी माने मुझे दिया और कुछ अक्षणों में मैं आप लोगों के लिए देवी मा की जो प्रतिमाएं हमारे जिन कलाकरों ने बनाई हैं उसका रूप आप जब देखोगे और शाम को यहां पर जिस प्रकार से रुद् संस्कृति के बारे में आप बताना चाहते हैं जो लोग भूलते जा रहे हैं कहीं न कहीं ऐसे करने से लोगों के बीच में वो बना रहेगा मौल युवाओं को तो प्रेरिते को अभी ऐसा है कि यहां पर जिन युवाओं के माध्यम से रुद्य होगा वहाँ पर अलग अग जलोडा जी जैसे बहुत अक्षेष्ट संगितकार और गाया के जिन्होंने भजन की एक सीमा जो पहले तय हुआ करती थी उस सीमा को इतने उचाई पर लेके गए अपने बजन से अपने आवाज से तो मुझे लगता है कि युवाओं उन्हें भी भारत की संस्कृति और पर अगर अपने खंदे पे भी मजबूती से भारत की बांगडोर संबालते हैं तो भारत ऐसा एक देश बने कि आने वाले समय में नबल के अमेरिका नबल के चीन भारत करमांक फेक का विश्व में देश होना तो इस साल की थीम जो कलकता की है लेकिन ये इस साल की थीम में लगा देवी है मालक्ष्मी है अंबे माह है सरसोधी देवी है तो मुझे लगता है कि यहां पर हमने दुर्गा देवी का भुबे रूप खड़ा किया है और इसमें हर दिन अलग अलग नुद्य के अविश्कार से यहां पर शाम की जो संध्या है उस संध्या को सजाए अब कैपेसिटी ऐसा है कि यह तो फ्री है सिर्फ ऑनलाइन जाना है और पासेज लेना है तो यहां पर करीबं साथ सो लोग बैठेंगे साथ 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 सतर सतर नुद्यांग गना यहां पर उसका अविश्कार साधर करेंगी और यह देखने लायक और जिनको यहां पर इस अब करता है कि नौदिन नाचने गरबा करने का अवसर मीता है यहां आप लोगों को भिठा कर खरी पूजा कराईगे तो आपको लगता है कितने कामा भूपाएंगा प्राउड को पूल करने ले तो पूजा करेंगे ऐसे नहीं है लेकिन सिर्फ पूजा नहीं है यहां पर यह है आप विज़र करो दैंडिया किलने के लिए जो वर्ग जाता है और जो 40 के बाद का उपर घया गए 45 के बाद को ख़र गया और क्या करता है दो अबदीरों कि जाता है पूजा करता है देवी मा के चरणों में प्राणचला अरपड़ करता है तो यह आप अगर किसी से कि पैसा लेते हो और उनको लाते हो तो बादलग है जहां पर तो बना बनाया सभात हुआ है जिसको भक्ति के hardships उत्वान इंबेगी इसके एवक्ति कोई चिंता नहीं है चिंता तो धी ये बनाने की और ये तो देवी मा के आशिरवात से और हमारे कारेकरताओं की मेनत से और खला करोंगे विशेश परिश्टम से ये बनाएं